Hello friend, welcome back to my channel Renew. आप सबका सेवन Days Yoga Series में स्वागत है। तो चलिए आज है DAY 4।
पहले हम सीधे खड़े हो जाएंगे मैट के ऊपर और फिर एक पैर को उठाकर अपने घुटन से ऊपर रखेंगे उसे और फिर दोनों हाथों को सांस भरते हुए ऊपर करेंगे। ये बैलेंसिंग योगा है। अब दूसरी तरफ से करेंगे, दूसरे पैर को उठा करके रखेंगे और सांस भरते हुए ऊपर और सांस छोड़ते हुए नीचे आना है। अब दूसरी आसन बता रही हूँ मैं आपको। ये भुजंगासन का वेरिएशन है। इस तरह से भी भुजंगासन किया जाता है। एक पैर को मोड़ेंगे और पेल्विक से नीचे रखेंगे उसे और फिर अपने सर को नीचे झुकाएंगे, तब सांस छोड़ते हुए झुकाएंगे। सांस भरते हुए ऊपर और सांस छोड़ते हुए नीचे जाना है। अब हम सांस लेंगे और ऊपर उठेंगे और अब इसी को हम दूसरे पैर से करेंगे। तो पहले अष्टांग में चले गए, फिर सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे, सामान्य सांसें, सांस भरें, छोड़ें और नीचे आ जाएं और कुछ देर यहाँ पर होल्ड करेंगे। सामान्य सांसें लेते रहें, सांस भरे ऊपर आएं और कुछ देर यहाँ पर होल्ड करें। अब हम एल्बो प्लैंक करेंगे। इसमें हम ट्विस्ट करेंगे जिससे हमारे कमर के ऊपर का जो फैट होता है वो बहुत जल्दी कम हो जाता है और ये आसान है, कठिन नहीं है ज़्यादा। तो आप इसे धीरे-धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो आप कर पाएंगे। अब हम सीधे बैठ जाएंगे और थोड़ा सा 10 सेकंड का रेस्ट ले लेंगे और उसके बाद करेंगे हम ब्रिजासन। इसमें हमको पैरों को हिप्स से चिपका कर रखना है और फिर जितना हो सके उतना अपने शरीर को हिप्स वाले हिस्से को उठाना है। ध्यान रहे कंधे आपके मैट से लगे रहें और हाथों को जिस तरह से मैंने रखा है वैसा रखें। सांस भरते हुए ऊपर जाना है, कुछ देर होल्ड करना है और फिर सांस छोड़ते हुए नीचे आ जाना। अब हम करेंगे नौकासन का एक वेरिएशन। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी एक एक आसन बता रही हूँ, तो आप, अ, तीन तीन के सेट लगाएं। तो यहाँ पर भी हम सामान्य सांसें रह-, रखेंगे। पैर के दोनों अंगूठों पकड़ के धीरे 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 पैरों को सीधा करेंगे और सांसें हमारी सामान्य रहेगी। सांस ले, छोड़ें और कुछ देर होल्ड करें और फिर नीचे आ जाएं।
आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comments करें।